दोस्तों, कर्नाटक में कांग्रेस पार्टी की सरकार बनते ही उनका भंडा फूट गया है भाई साहब। देश में धोखाधड़ी के मामले में अगर रैंकिंग की जाए तो कांग्रेस करेगी टॉप। भाई साहब, टॉपर है देश की धोखाधड़ी के मामले में। और इन्होंने क्या किया है तो भैया जी सारी गारंटियों को approval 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 approval, लेकिन भाई साहब कब से लागू कर रहे हो नहीं बताया, किसको लाभ मिलेगा किसको नहीं मिलेगा, कौन से डॉक्यूमेंट देने हैं, कौन से फार्म भरने हैं, कुछ भी नहीं बताया। बस राहुल गांधी ने कहा था कि पहले दिन में गारंटी पूरी करूंगा, गारंटी पूरी हो गई भाई साहब। दोस्तों, हमारे देश की जनता बड़ी होशियार है, उनको गारंटी का मतलब पता है, लेकिन वो ये चेक नहीं करते कि जो गारंटी देने वाला है उसमें कितना दम है। और इसी चीज का शोषण किया है दो लोगों ने, एक केजरीवाल ने और दूसरा राहुल गांधी ने। भाई साहब छुट्टर गारंटी दे दो, पूरा करना नहीं है। स्वयं सिद्धारमैया साहब का कहना है कि पचास हजार करोड़ सालाना का खर्चा है और हमारे पास पैसा नहीं है, तो भैया जुगाड़ होगी कैसे? तो कह रहे हैं कि साहब हम वेस्टफुल एक्सपेंडिचर को कम करेंगे, जो अनाप शनाप खर्चा है उसको कम करेंगे, टैक्स कलेक्शन बढ़ाएंगे, तब जाके जो है पचास हजार करोड़ की व्यवस्था होगी, बजट बढ़ेगा और फिर हम जनता को गारंटियां पूरी करेंगे। अब भैया जी दोष भी देना है तो किसको दें? Modi को दें। भाई साहब बोल रहे हैं कि साहब Modi ने बजट कटवा दिया, फाइनेंस कमीशन के अंतर्गत कर्नाटक को जितना पैसा मिलना था उसका आधा मिल रहा है। मतलब जनता को आप बता देते भाई साहब कि हमें गारंटी पूरी करना है, लेकिन उसके लिए Modi का सहयोग लगेगा, वो तो आपने बताया नहीं। वोट आपको अकेले चाहिए, पूरे चाहिए, लेकिन ब्लेम साझा करने के लिए आपको Modi दिखाई देने लगता है। तो भैया जी ये जो जनता के साथ हो रहा है भाई साहब, ये कोई क्या पहली बार हो रहा है? जवाब है नहीं। आखिरी बार हो रहा है? जवाब है नहीं। जनता इसी तरीके से बेवकूफ बनती रहेगी, क्योंकि नेता लोग जनता की जो समझदारी है उससे एक कदम आगे चल के जनता को धोखा देते हैं। अब बड़ा सवाल यह है कि राहुल गांधी जब लोकसभा के लिए चुनाव होंगे और जनता से, कर्नाटक की जनता से वोट मांगने जाएंगे, तो कर्नाटक की जनता इनके कपड़ों का क्या हाल करेगी? जेब वेब तो वैसी फटी है, अब क्या क्या जनता फाड़ेगी वो तो आगामी भविष्य ही बताएगा। भाई साहब महिला, युवा, किसान सबको धोखा दिया है, सरेआम धोखा दिया है, आपके सामने है। और दोस्तों हमारे देश की जो मीडिया है वो तो भैया कांग्रेस ही है, कांग्रेस की गोद में बैठी है। असलियत में गोदी मीडिया आपको कर्नाटक के चुनाव में देखने को मिल गई होगी एक बार फिर से भाई साहब।
वो अभी भी कहेंगे भैया कांग्रेस ने बहुत अच्छा किया, बहुत अच्छा किया। बता दो आप कि कब जो है ये गारंटियां पूरी हो रही हैं, कभी नहीं हो सकती भाई साहब, पैसे ही नहीं है, कहां से लाओगे आप। अब दोस्तों आप देख लीजिए क्वाड मीटिंग हो गई है हिरोशिमा में, इसको ऑस्ट्रेलिया में होना था। बाइडेन बब्बा को अपने देश में कर्जे की लिमिट बढ़वानी है, उनको भागने की तेजाई है, तो कोई दिक्कत नहीं, चलो अच्छा है मीटिंग हो गई। लेकिन दोस्तों इस मीटिंग में कुछ नहीं हुआ हमारे लिए, उन्होंने वही घिसी पिटी बातें फिर से दोहरा दी। बड़ी चीज कहाँ हुई है? भारत में। जी हाँ दोस्तों, Walmart भारत से खरीद रही है खिलौने। और कौन से खिलौने? जो भैया जी बच्चे बाहर खेलते हैं, मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल टॉयज खरीद रहे हो। कितने के? 400 मिलियन डॉलर सालाना का ऑर्डर है। और भैया जी मिले किससे हैं? जो भारत के टॉयज मैन्युफैक्चरर्स हैं, उनसे कहा है कि भैया जी जेलो ऑर्डर बनाना चालू करो, क्वालिटी अच्छी रखना, सप्लाई बराबर करना। दोस्तों हम भी जब America में थे तो हम अपने अनुभव से ये बात बता सकते हैं कि Walmart वास्तव में China मार्ट था। इसमें चीन के ही सामान बिकते हैं, चीन के ही खिलौने बिकते थे, चीन के ही सा, सारा हंड्रेड परसेंट माल मेड इन China होता था। और ये सबसे बड़े रिटेलर्स में गिना जाता है America के। वो भारत से सप्लाई बढ़ा रहा है दस बिलियन डॉलर की। ये Modi जी को वादा किया था, उस वादे पर अमल हो रहा है। खिलौने के लिए ऑर्डर आ गया है, कंपनियों से बातचीत भी हो गई है। इसे कहते हैं मौके पे चौका। क्वाड में भैया जी मिल बैठते रहो, कोई दिक्कत नहीं, बहुत बढ़िया बात है। लेकिन भारत को अमेरिकन सप्लाई चेन में महत्वपूर्ण हिस्सा मिले, हमारा एक्सपोर्ट बढ़े, दोनों देशों की प्रगति हो, चीन पर निर्भरता कम हो, उससे अच्छा तो भाई साहब कुछ हो नहीं सकता।